Hello everyone, welcome to our YouTube preparation channel. दोस्तों, मैं रुबेल और मैं आज आप सबके सामने ASSAM OLD AGE PENSION SCHEME 2023 इसके बारे में मैं आप सबको डिटेल में बताऊंगा। और ये वीडियो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, क्योंकि इससे मतलब कह सकते हैं जो ओल्ड एज पीपल उनको मतलब बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगा। कभी-कभी ऐसा हो जाता है अवेयरनेस नहीं रहता है गांव में, तो मतलब ऐसा स्कीम मतलब इंपॉर्टेंट स्कीम आके चला जाता है। सो आप लोग मतलब अपने आसपास अगर कोई ऐसा लोग हो तो मतलब कह सकते हैं आ, उनको बता देना। और साथ ही साथ आपके फैमिली में भी ऐसा कोई है तो मतलब आप लोग उनसे बोल देना कि ये सब कर लेने के लिए, क्योंकि ये गवर्नमेंट ने मतलब सोशल असिस्टेंस स्कीम ये दिया है, क्योंकि मतलब ओल्ड एज में थोड़ा मतलब ऐसे लोग कह सकते हैं मतलब थोड़ा बीमारी बीमारी रहता है, तो इसलिए मतलब थोड़ा सा असिस्टेंस मतलब गवर्नमेंट हेल्प कर रहा है। सो आप लोग सबको बता देना ये सब। और मैं बस आप सबको इन्फॉर्म करने के लिए ये वीडियो लेके आया हूँ और ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो है, एजुकेशनल वीडियो है। आप लोग आ, बस ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दो और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और देखिए क्या-क्या क्राइटेरिया है मैं बताऊंगा। सो देखिए, Indira Gandhi national old age pension scheme, इस स्कीम का नाम है Indira Gandhi national old age pension scheme, यानी I G N O A P S Assam. So इसमें मिनिमम एलिजिबल एज कितना है, सिक्सटी ईयर्स। अगर किसी का मतलब एज सिक्सटी ईयर है तो आप लोग अप्लाई कर सकते हो। और देखिए मंथली पेंशन कितना है, टू हंड्रेड पर्सन। देखिए फॉर पर पर्सन कितना है, two hundred rupees between sixty and seventy nine. देखिए जिनका एज सिक्सटी से लेके सेवेंटी नाइन एज है उनको मतलब टू हंड्रेड रुपीज़ मिलेगा। उसके बाद देखिए for person who are eighty years and above, eighty years के ऊपर जिनका एज है तो उनको मतलब five hundred rupees per month मिलेगा। देखिए एप्लीकेशन प्रोसेस आप लोग कैसे करोगे, ऑनलाइन आप लोग अप्लाई करना पड़ेगा आप लोगों को। सो कैसे अप्लाई करोगे, इस देखिए ये ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके आप लोग अप्लाई कर लेना, P N R D dot Assam dot G O V dot in. So इसमें जाके आप लोग अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद देखो कैसा फॉर्म आएगा, ये देखो ये फॉर्म, फॉर्म का मैं बता रहा हूँ देखो। सो ऐसा फॉर्म आएगा, इसमें फ़ोटो वोटो आप लोग उसके बाद name of the pensioner, father's mother's name या हस्बैंड या वाइफ नेम ऐसा लिख सकते हैं। उसके बाद जेंडर, आप मेल हो तो मेल देना, फीमेल होने से फीमेल देना, डेट ऑफ बर्थ, उसके बाद और प्रूफ ऑफ बर्थ। सो इसमें प्रूफ ऑफ बर्थ में होता है एजुकेशनल कह सकते हैं कोई डॉक्यूमेंट ये भी दे सकते हो, साथ ही साथ आ, जो आपका बर्थ सर्टिफिकेट है वो भी दे सकते हो। उसके बाद कैटेगरी देना और एड्रेस आप लोग अपना विलेज, ग्राम पंचायत, सब डिवीजन, ब्लॉक ये सब देना। सो यही फॉर्म में सिंपल फॉर्म आप लोग अप्लाई कर देना। और देखिए आ, ये जो सिलेक्शन प्रोसीड्योर होगा ये ग्राम सभा में ये आ, मतलब तय होगा और आपके जो कह सकते हैं डिसेंट्रलाइज प्रोसेस है ये। सो ये आज के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच। आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दो ताकि इसका बेनिफिट मतलब, आ, सोसाइटी में मिले। Thank you so much.